तो भाई लोग ipl 2023 में ना जो मैच नंबर 15 है, इस मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के सामने Lucknow Super Giants होगा। तो दोस्तों इन दोनों टीमों में कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जो M Chinnaswamy Stadium Bengaluru में सबसे ज़्यादा रन ठोकेगा, कौन से ऐसे गेंदबाज है जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेगा। सोचो अगर हम इसका पता चल जाएगा अच्छा वो रन मारेगा वो विकेट निकालेगा, तो फंटेस्टिक क्रिकेट की जो विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी ना। हाँ जी बिल्कुल भी आसानी होगी, तो फिक्र नोट, क्योंकि आज की वीडियो में ना आपका भाई आज यही बताने वाला है कौन रन मारेगा कौन निकालेगा विकेट। तो चलो फिर जल्दी से ना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। अगर हम यहाँ पे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की बात करें, वानिंदु हसरंगा आ चुके हैं, बस देखने वाली बात होगी कि आज का मैच खेलेंगे ना खेलेंगे। अगर खेलेंगे तो माइकल ब्रेसवेल की जगह पे वानिंदु हसरंगा आपको खेलते नजर आ सकते हैं। और दूसरे चेंजेस की बात करें, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर पिछले मैच में आरसीबी ने किसको यूज किया था, अनुज रावत को यूज किया था। मुझे लगता है इस मैच में ना महिपाल लोमरोर को इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर यूज कर सकता है। वही दोस्तों Lucknow Super Giants की बात करें तो मुझे लगता है इनके खेमे में ना दो तीन चेंज होंगे। पहले तो मुझे लगता है मार्कस स्टोइनिस की जगह पे क्विंटन डिकॉक खेलते नजर आएंगे। दूसरे बात करें तो आवेश खान और मार्क वुड की भी वापसी हो सकती है आज के इस मैच में। लेकिन ये सारी जो चेंजेस है ना वो फिफ्टी फिफ्टी है। मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले आपको दोनों टीमों की जो फाइनल प्लेइंग इलेवन है ना वो मेरे Telegram पे मिल जाती है। और सिर्फ प्लेइंग इलेवन ना मिलती, इस मैच की दो तीन dream11 की जबरदस्त टीम भी मिलेगी। कहाँ पर, मेरे Telegram पर। तो अगर आपको आईपीएल के सभी मैचों की ना जबरदस्त विनिंग टीम चाहिए dream11 की, तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो हमारे पास दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ गए ना, आप जानते हैं इसमें कौन चलेंगे कौन हो जाएंगे फ्लॉप। लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं M Chinnaswamy Stadium Bengaluru का पिच का बिहेवियर क्या है, कंडीशन क्या है, जो अभी तक यहाँ पे मैच खेले गए उन मैचों की कहानी क्या रही और उस कहानी के हिसाब से आज की मैच की कहानी क्या होगी। जब ये सारी चीज़ें जान लेंगे ना तो बाकी चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो चलो जानते हैं और समझते हैं। तो M Chinnaswamy के मैदान पे अभी तक 116 मैच खेले गए, जिसमें से टारगेट डिफाइन हुआ 52 मैच में और टारगेट चेज हुआ 62 बासठ मैच में, और दो मैच में टारगेट टाई रहा। अगर हम यहाँ पे देखें तो 10 मैच में क्या हुआ है, टारगेट चेज ज़्यादा हुआ है। तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे डिफाइंड नहीं होता, बस 10 मैच में तो टारगेट चेज ज़्यादा हुआ है, मतलब चेज और डिफाइंड दोनों चीज़ें यहाँ पे होती रहती हैं time to time. Average score यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन एट्टी थ्री, एक सौ तिरासी रन, मतलब यहाँ के मैदान पे भर भर के रन बनता है। तो अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में ज़्यादा बल्लेबाजों को रखना है, गेंदबाज भी रखने हैं, लेकिन सोच समझ के किसको रखने मैं आगे बताऊंगा। टारगेट चेज की बात करें तो 175, एक सौ पिछहत्तर के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकते हैं। टारगेट डिफेंड की बात करें 191, एक सौ इक्यानबे प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 175 से 191 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ तिरसठ रन, जो कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 82 ऑल आउट, ये भी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के ही नाम पर है। और इस मैदान पर जो हाईएस्ट टोटल चेज हुआ दो सौ पांच रन, जिसे सीएसके ने आरसीबी के सामने दो हज़ार अठारह में किया था। लोएस्ट टोटल डिफेंड हुआ यहाँ के मैदान पे एक सौ अड़तीस, जिसे पंजाब ने आरसीबी के सामने दो हज़ार सत्रह में किया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो एक सौ पचास के नीचे फर्स्ट इनिंग में छत्तीस टाइम स्कोर बन चुका है। एक सौ पचास से एक सौ के बीच में फर्स्ट इनिंग में 31 टाइम स्कोर बन चुका है। 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 22 टाइम स्कोर बन चुका है। 190 या इससे ज़्यादा फर्स्ट इनिंग में 27 टाइम स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद आपको तो लग रहा है कि भैया यहाँ पे तो कभी लो स्कोरिंग मैच हुआ, कभी मीडियम स्कोरिंग हुआ, कभी हाई स्कोरिंग हुआ, तो इसका चक्कर क्या है? तो भाई साहब इसका चक्कर ये है कि यहाँ पे जो तेज गेंदबाज होते हैं ना, जो उनकी बॉल होती है थोड़ा बहुत स्विंग करती है चार पांच ओवर, तो जो टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने आती है, अगर शुरू में विकेट गिरा दिया, बाद में थोड़ा संभल संभल के खेलती है, अगर वो फिनिश अच्छा ना कर पाई तो लो स्कोरिंग मैच हो जाता है। अगर मान लो शुरुआत में मान लो विकेट गिरा भी दिए लेकिन बाद में संभल के खेलकर फिनिश अच्छा कर दिया तो जो मैच होता है मीडियम स्कोरिंग होता है। और शुरू में विकेट ही ना गिरा, थोड़ा सा चार पांच ओवर संभल के खेल लिया, उसके बाद तो यहाँ पे कुटाई ही कुटाई होती है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है बैटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, तो वो जो मैच होता है वो हाई स्कोरिंग मैच हो जाता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 53 से 65 मीटर के आसपास की बाउंड्री लेंथ है, इसलिए जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना इनको यहाँ पे ज़्यादा विकेट विकेट नहीं मिलता, अगर मिलता भी है तो इनको रन भी पड़ता है। तो यहाँ पे लगभग ज़्यादातर मैच क्या होते हैं, हाई स्कोरिंग मैच होते हैं, तो इसलिए शुरू में जैसा कि मैंने पहले बताया तेज गेंदबाजों को थोड़ा बहुत स्विंग मिलती है, तो जो तेज गेंदबाज न्यू बॉल से स्विंग करवाते हैं और डेथ में थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं, नकल बॉल स्लोवर का बढ़िया इस्तेमाल करते हैं, उन तेज गेंदबाजों को अपनी टीम में रख सकते हैं। स्पिनर्स की बात करें तो काफ़ी सोच समझ के अपनी टीम में रखना होता है। जो बल्लेबाज शुरू में बैटिंग करने आते हैं अगर वो स्विंग के सामने नहीं फंसते, संभल के खेल जाते हैं, तो उन बल्लेबाजों को अपनी टीम में रखना, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी उनको करना है, क्योंकि वो बल्लेबाज शुरू के तीन चार ओवर स्विंग झेल गए तो बाद में पिच बैटिंग के लिए बढ़िया हो जाता है, फिर तो उनको रन मारना है। लेकिन जो स्विंग के सामने थोड़ा सा फंसते हैं, शुरू में बल्लेबाजी करने आते हैं, उनको थोड़ा सा इग्नोर करें यहाँ के पिच पे अपनी फैंटेसी क्रिकेट टीम में। बाकी जो मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आते हैं, जो थोड़ा सा ऑलराउंडर टाइप के हैं, उनको अपनी टीम में आप जरूर रखें। आई थिंक ऐसे आपको थोड़ा सा कम समझ में आ रहा होगा, तो ऐसा करते हैं ना, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं, तब ज़्यादा मजा भी आएगा, ज़्यादा समझ में भी आएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे किंग कोहली यानी विराट कोहली की। तो विराट कोहली ने आखिरी के जो आईपीएल के 10 मैच खेला उसमें 325 मारे। कितने? 10 मैच 325 रन, मतलब पिछले आईपीएल में रन बना के आए थे, इस आईपीएल में भी रन बना रहे हैं। अगर करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में चार सौ इक्यावन बनाए, 10 मैच चार सौ इक्यावन, मतलब जो करंट परफॉर्मेंस है किंग कोहली की वो तो और भी ज़्यादा बेहतर है। और लखनऊ के सामने दो मैच खेला 25 25 रन बनाए, मतलब लखनऊ के सामने अभी तक इनका बल्ला नहीं चला। लेकिन जो एम chinnaswamy का मैदान है यहाँ पे इनकी जो परफॉर्मेंस होती है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है। यहाँ पे 81 इक्यासी मैच खेला, 2516 2516 रन यहाँ के मैदान पे बनाए, मतलब इस मैदान के ना रग रग से वाकिफ है कौन, किंग कोहली। हालांकि इनके मैचअप की बात करें तो थोड़ा सा आवेश खान के सामने और रवि बिश्नोई के सामने और एक आधा बार कृणाल पांड्या के सामने आउट हुए, लेकिन मुझे लगता है किंग कोहली आज के मैच में चलेंगे और ऐसा चलेंगे 80-90 की पारी खेलेंगे। तो किंग कोहली को अपनी टीम में रखना और हो सके तो इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना है। फाफ डु प्लेसिस की बात करें तो इन्होंने आईपीएल के आखिरी के दस मैच में तीन सौ नौ बनाए, यानी इनका भी पिछला आईपीएल और ये आईपीएल बढ़िया भी जा रहा है। करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 424 बना चुके, मतलब जो करंट परफॉर्मेंस है फाफ डु प्लेसिस की वो तो और भी ज्यादा बेहतर है। और लखनऊ के सामने दो मैच खेला है, 96 छियानबे बनाए, मतलब Lucknow Super Giants के सामने भी फाफ डु प्लेसिस का बल्ला चलता है। एम chinnaswamy मैदान की बात करें तो यहाँ पे चार मैच खेले, 170 बनाए, मतलब इनको ना ये मैदान भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। हालांकि थोड़ा सा रवि बिश्नोई के सामने फंसते हैं, आवेश खान भी ने इनको एक आधा बार आउट किया है, लेकिन मुझे लगता है फाफ डू प्लेसिस का भी बल्ला आज के मैच में चलेगा। साठ सत्तर की पारी ये भी खेलेंगे, तो इनको भी अपनी टीम में रखना और हो सके तो कैप्टन है वाइस कैप्टन करना है किसको, फाफ डू प्लेसिस को। डीके की बात करें यानी दिनेश कार्तिक की, तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 104 बनाए, 10 मैच 104 रन, मतलब डीके काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, इनका जो परफॉर्मेंस है थोड़ा सा नीचे गई है। और लखनऊ के सामने जो दो मैच खेला उसमें 50 50 मारे थे, देखिए तो मतलब 25-30 रन मार देते हैं लखनऊ के सामने। जो फिनिश करने आता है तो 25-30 बढ़िया होता है, लेकिन जो करंट परफॉर्मेंस है वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। chinnaswamy स्टेडियम की बात करें तो यहाँ पे उन्नीस मैच खेला, दो सौ अड़सठ बनाए, उन्नीस मैच दो सौ अड़सठ, मतलब जब फिनिश करने आते तो बीस पच्चीस तीस रनों की पारी यहाँ पे खेल जाते कौन, दिनेश कार्तिक। हालांकि थोड़ा सा आवेश खान और रवि बिश्नोई के सामने फंसते हैं और मुझे लगता है आज के मैच में ये फंस जाएंगे, दस बारह पंद्रह ही बना पाएंगे, लंबी पारी ना खेल पाएंगे। तो आई थिंक डीके से ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। अगर हम यहाँ पे बात करें ग्लेन मैक्सवेल की, तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में एक सौ सड़सठ बनाए, चार विकेट निकाला, दस मैच एक सौ सड़सठ रन, चार विकेट। ग्लेन मैक्सवेल अच्छा तो नहीं कह सकते ना। जो लखनऊ के सामने इन्होंने दो मैच खेला उसमें थर्टी टू बत्तीस बनाए, एक विकेट मिला, मतलब लखनऊ के सामने भी इनका बल्ला बहुत ज्यादा अच्छे से ना चला। एम chinnaswamy मैदान पर आठ मैच खेला, अठहत्तर रन बनाए, दो विकेट निकाला, मतलब यहाँ के मैदान पे जो अभी तक परफॉर्मेंस रही है कुछ खास नहीं रही है किसकी, ग्लेन मैक्सवेल के एम chinnaswamy के मैदान पे। हालांकि अमित मिश्रा के सामने ये फंसते हैं, जयदेव उनादकट ने इनको भी एक आधा बारी आउट किया है, लेकिन मुझे लगता है ग्लेन मैक्सवेल का बल्ला आज चलेगा। बहुत ज्यादा लंबी पारी नहीं, लेकिन चालीस पचास रनों की पारी खेलेंगे और सकता है गेंदबाजी करने आए, एक आधा विकेट भी निकाले, तो ग्लेन मैक्सवेल को भी आज अपनी टीम में आप जगह जरूर दें। ये चलेंगे आज कौन, ग्लेन मैक्सवेल। माइकल ब्रेसवेल की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 108 रन बनाए, 11 विकेट निकाले, 10 मैच 108 रन बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं होता, 11 विकेट ठीक ठाक होता है, मतलब एक आता दो विकेट सभी मैचों में ले लेते हैं, 20-25 की पारी खेल लेते हैं। अगर ये खेलेंगे तो मुझे लगता है ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना गेंद से ही कुछ कर पाएंगे कौन, माइकल ब्रेसवेल। अगर ये खेलेंगे तो इनसे थोड़ा सा आपको बचकर है। अगर इनकी जगह पे वानिंदु हसरंगा खेलेंगे, जिन्होंने जो आईपीएल के आखिरी का आठ मैच खेला ना उसमें पंद्रह विकेट निकाले, किसने, वानिंदु हसरंगा ने, यानी पिछले साल आईपीएल में जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे थे। और करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 175 175 रन भी मारे, 14 विकेट निकाले। तो माइकल ब्रेसवेल से तो बहुत बढ़िया दिख रहा है, 175 रन 10 मैच 14 विकेट। तो हालांकि इनको लखनऊ के सामने जो दो मैच खेला था उसमें एक विकेट मिला था, लखनऊ वाले ने इनको विकेट विकेट ना दिया, लेकिन मुझे लगता है माइकल ब्रेसवेल से बढ़िया परफॉर्मेंस कर जाएंगे। अगर वानिंदु हसरंगा खेलेंगे तो एक आधा विकेट इनको मिल सकता है, लेकिन इनकी भी काफी ज्यादा पिटाई होगी और बल्ले से इनको भी रन वन ना बना पाएंगे। तो अगर चाहे वानिंदु हसरंगा खेले या फिर माइकल ब्रेसवेल खेले, जो भी खेले इन दोनों से भी आपको बच के रहना है। हाँ, डेविड विली की बात करें तो आखिरी के दस मैच में बारह विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में एक आधा दो विकेट निकाल लेते हैं। ये आज के भी मैच में दो तीन विकेट निकाल सकते हैं कौन, डेविड विली। हो सकता है इसके अलावा इसके साथ इनको थोड़ा सा रन पड़ जाए, लेकिन दो तीन विकेट निकालेंगे कौन, डेविड विली। और मुझे लगता है बल्ले से भी बीस पच्चीस की पारी खेल सकते हैं, तो डेविड विली को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। शहबाज अहमद की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो बनाए, छह विकेट निकाला, मतलब बल्लेबाजी बढ़िया करके आए डोमेस्टिक में। कौन? शहबाज अहमद, हालांकि विकेट उतने ज्यादा ना मिले। और लखनऊ के सामने जो इन्होंने दो मैच खेला उसमें ट्वेंटी से छब्बीस बनाए, दो मैच छब्बीस रन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन मुझे लगता है शहबाज अहमद आज के मैच में तीस, पैंतीस या चालीस रनों की पारी खेल सकते हैं, एक आधा विकेट भी निकाल सकते हैं, इसलिए शहबाज अहमद को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। कर्ण शर्मा की बात करें, आखिरी के 10 मैच में 13 विकेट निकाले किसने? कर्ण शर्मा ने। 10 मैच 13 विकेट, बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। और एम chinnaswamy के मैदान पे 4 मैच खेला, 9 विकेट निकाले, मतलब यहाँ के मैदान पे बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, 2-3 विकेट सभी मैचों में निकाल लेते। कौन? कर्ण शर्मा। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना इनकी भी पिटाई होगी, विकेट एक आता मिल जाएगा लेकिन काफी ज्यादा महंगे होंगे। कौन? कर्ण शर्मा। तो कर्ण शर्मा से आई थिंक हमें आज के मैच में ना थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। हर्षल पटेल ने जो आईपीएल के आखिरी के 10 मैच खेले उसमें 12 विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में एक आता विकेट निकाल लेते या किसी में 2 विकेट मिल जाता। करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 11 विकेट निकाले, यहां पर भी उनकी कहीं नहीं, यहां पर भी हर्षल पटेल की कहानी वही है कि एक आधा विकेट इनको मिल जाता है। और लखनऊ के सामने जो इन्होंने 2 मैच खेला उसमें 3 विकेट निकाले, मतलब लखनऊ के सामने भी इनकी कहानी वही है, एक आधा विकेट निकाल लेते सभी मैचों में। और एम chinnaswamy पे 14 मैच खेला, 13 विकेट निकाले, मतलब यहां पर भी हर्षल पटेल की कहानी वही है कि एक आधा विकेट हर मैच में निकाल लेते हैं। कौन? हर्षल पटेल। तो मुझे लगता है अगर एक आधा विकेट मिलेगा इसके साथ साथ इनकी कुटाई तो होनी है, किसकी? हर्षल पटेल की। तो आई थिंक हर्षल पटेल से भी हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। मोहम्मद सिराज की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 13 विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में 1-2 विकेट निकाले। सिराज की जो करंट परफॉर्मेंस है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। लखनऊ के सामने 2 मैच खेला उसमें 2 ही विकेट निकाला था, मतलब एक विकेट सभी मैचों में निकाल लेते हैं। और एम chinnaswamy के मैदान पर 8 मैच खेला, 8 विकेट ही निकाला, मतलब यहाँ के मैदान पे इनको सभी मैचों में बस एक आधा विकेट मिल जाता है। यहाँ के मैदान पर ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस सिराज की अभी तक नहीं आई है, लेकिन मुझे लगता है जिस तरह से करंट परफॉर्मेंस अच्छी है सिराज उस चक्कर में आज के मैच में 2-3 विकेट निकाल लेंगे और मे भी थोड़ा सा किफायती भी होंगे। तो मोहम्मद सिराज को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। आकाशदीप की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट निकाला, 10 मैच 14 विकेट काफी ज्यादा बढ़िया होता है। और जो chinnaswamy के मैदान पे एक मैच खेला था उसमें एक ही विकेट निकाला और मुझे लगता है आज के मैच में इनको एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, किसको? आकाशदीप को, लेकिन इनकी भी ना काफी ज्यादा पिटाई हो सकती है आज के मैच में, तो आकाशदीप से भी हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे अनुज रावत की बात करें, अगर वो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आएंगे तो मुझे लगता है ज्यादा कुछ करना पाएंगे, उनसे थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। महिपाल लोमरोड अगर इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आएंगे तो वो भी ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, उनसे भी थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। के एल राहुल की बात करें तो इन्होंने जो आईपीएल के आखिरी के 10 मैच खेला 311 बनाए, 10 मैच 311, जो कि मतलब ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन केएल राहुल जिस तरह से मारते हैं ना उससे मुझे थोड़ा सा ठीक ठाक ना लग रहा। करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 299, 299, किसी और प्लेयर का होता हम कहते हैं भैया बहुत अच्छा खेला, सभी मैचों में 30-35 की पारी खेलता है, लेकिन केएल राहुल के हिसाब से 10 मैच दो कम है ना? हाँ जी बिल्कुल कम है। आरसीबी के सामने इनकी परफॉर्मेंस अच्छी होती है, 626 बना चुके हैं किसके, आरसीबी के सामने इनका बल्ला जरूर चलता है। और chinnaswamy मैदान की बात करें, यहाँ पे 16 मैच खेला, 408 रन बनाए, मतलब यहाँ के भी मैदान पे ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर गए। हालांकि थोड़ा सा ये हर्षल पटेल और शहबाज अहमद के सामने फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है जिस तरह से वो बाद में गेंदबाजी करने आते हैं पावर प्ले में अगर टिक गए तो रन मारेंगे। मुझे लगता है सत्तर अस्सी या नब्बे की पारी के राहुल आज के मैच में खेलेंगे, तो के राहुल को अपनी टीम में रखना और हो सके तो इनको कैप्टन है वाइस कैप्टन करना, किसको, के राहुल को। काइल मेयर्स की बात करें तो आखिरी के दस मैच में दो सौ चौंसठ रन बनाए, तीन विकेट में निकाला। दस मैच दो सौ चौंसठ रन तीन विकेट, जो दो इनिंग आई थी आईपीएल के शुरू के मैच में उस इनिंग को हटा दिया जाए तो इनका कुछ खास बल्ला नहीं चला। और मुझे लगता है भले पिच बैटिंग के लिए काफी ज्यादा बेहतर है, लेकिन काइल मेयर्स का बल्ला आज के मैच में ना चलेगा, पांच दस पंद्रह बना के निपट जाएंगे। तो आई थिंक इनसे ना हमें थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। वहीं दोस्तों क्विंटन डिकॉक की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में तीन सौ तीन बनाए, मतलब काफी अच्छी करंट परफॉर्मेंस इनकी चल रही है। आरसीबी के सामने चार सौ पच्चीस ठोक चुके हैं, इनका भी जो बल्ला है ना आरसीबी के सामने चलता है, एक शतक भी लगा चुके हैं आरसीबी के सामने क्विंटन डिकॉक। और chinnaswamy के मैदान पे ना चौदह मैच खेला है, चार सौ तिरसठ बनाए, इनको भी जो chinnaswamy का मैदान है काफी ज्यादा पसंद है। हालांकि ये हर्षल पटेल के सामने एक दो बारी आउट हो चुके हैं लास्ट के कुछ मैचों में, सिराज के भी सामने थोड़ा सा फंसते हैं, थोड़ा सा हसरंगा के सामने, लेकिन लगता है मुझे फिर भी आज के मैच में क्विंटन डिकॉक खेलेंगे तो पचास साठ सत्तर की पारी या अस्सी भी मार सकते हैं। तो क्विंटन डिकॉक को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए और हो सके तो इनको भी कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए, किसको, क्विंटन डिकॉक को। मार्कस स्टोइनिस ने आखिरी के दस मैच में एक सौ नवासी रन बनाए, तीन विकेट निकाला। दस मैच एक सौ नवासी रन बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं होता। अगर हम बात करें आरसीबी के सामने तो इकतालीस इकतालीस रन बनाए, चार विकेट निकाला, मतलब आरसीबी के सामने जो मार्कस स्टोइनिस है इनकी ज्यादा परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं होती। और बात करें एम chinnaswamy के मैदान पर तो सात मैच के लिए एक सौ इक्कीस रन बनाए और बस एक ही विकेट मिला किसको, मार्कस स्टोइनिस। वैसे भी मोहम्मद सिराज और हर्षल पटेल के सामने थोड़ा सा फंसते हैं कौन, मार्कस स्टोइनिस। मुझे लगता है आज के मैच में अगर ये खेलेंगे दस बारह पंद्रह ही बना पाएंगे, अगर ये खेलेंगे तो इनसे थोड़ा सा हमें बच के ही रहना चाहिए आज के इस मैच में। दीपक हुडा की बात करें तो जो आईपीएल के आखिरी के दस मैच खेला उसमें दो सौ चौरासी रन बनाए, मतलब आईपीएल में परफॉर्मेंस पिछले सीजन अच्छी थी, लेकिन इस सीजन की बात करें या करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ एक रन बनाया, मतलब दीपक हुडा काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। हालांकि आरसीबी के सामने एक सौ इक्यानवे, एक सौ इक्यानवे मार चुके हैं, तीन विकेट भी ले चुके हैं। और chinnaswamy मैदान की बात करें यहाँ पे तीन मैच खेला ग्यारह रन बनाए, मतलब इस मैदान पे बिल्कुल भी बल्ला ना चलता। तीन मैच ग्यारह रन chinnaswamy के सपाट पिच पे, मतलब दीपक हुडा यहाँ पे बिल्कुल भी ना चलते, वन एंड टू हसरंगा के सामने ये फंसते हैं। और यही नहीं सिराज और शहबाज अहमद के भी सामने दीपक हुडा फंसते हैं। तो मुझे लगता है आज के मैच में ये भी पांच दस पंद्रह ही बना पाएंगे, ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे। तो दीपक हुडा से भी हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के ही रहना चाहिए। निकोलस पूरन की बात करें तो आखिरी के दस मैच में तीन सौ अड़तीस रन बना चुके, काफी बढ़िया फॉर्म है। जिस तरह से चौथे पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते, दस मैच में तीन सौ बढ़िया होता है और आरसीबी के सामने भी 102 रन ठोक चुके हैं, मतलब आरसीबी की ठुकाई करने में थोड़ा सा मजा आता है किसको, निकोलस पूरन को। एम chinnaswamy के मैदान पे एक मैच खेला छियालीस रन बनाए, एक मैच खेला छियालीस रन बनाए, मतलब यहाँ का भी मैदान पे रन बना चुके हैं। हर्षल पटेल के सामने और मोहम्मद सिराज के सामने थोड़ा सा निकोलस पूरन फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में फिर से जैसे छियालीस बनाया था ना, चालीस पचास रनों की पारी या पचपन रनों की पारी फिर से खेलेंगे कौन, निकोलस पूरन। तो निकोलस पूरन को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। वहीं कृणाल पांड्या की बात करें तो आखिरी के दस मैच में वन नाइनटी नाइन, एक सौ निन्यानवे रन बना चुके हैं, सात विकेट ले चुके हैं, मतलब कृणाल पांड्या एक आधा विकेट ले ही लेते हैं किसी ना किसी करके और दस बीस पच्चीस रन की पारी भी खेल जाते हैं। आरसीबी के सामने सत्तासी सतासी रन बना चुके हैं, बारह विकेट निकाल चुके हैं, मतलब आरसीबी के सामने बल्ले से कुछ खास नहीं है, गेंद से भी ज्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस ना करी है। एम chinnaswamy के मैदान पे पांच मैच के लिए एक सौ छह रन बनाए, तीन विकेट निकाला, पांच मैच एक सौ छह रन, मतलब जिस तरह से पांचवें छठवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं, हालांकि लखनऊ के लिए थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो पहले जब पांचवें छठवें पे आते थे मुंबई के लिए खेलते थे तो बीस पच्चीस रन पारी की खेल जाते थे। मुझे लगता है कृणाल पांड्या आज के मैच में लंबी पारी ना खेल पाएंगे, लेकिन बीस पच्चीस या तीस रनों की पारी खेल लेंगे, एक आधा विकेट या दो विकेट भी ले जा सकते हैं, एक विकेट तो लेंगे ही लेंगे, हालांकि थोड़ा सा पिटाई हो सकती है, तो कृणाल पांड्या को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। आयुष बदोनी की बात करें तो आखिरी के दस मैच में एक सौ छप्पन बना चुके, कितने, दस मैच एक सौ छप्पन रन, और आरसीबी के सामने जो दो मैच खेला उसमें तेरह बनाए, मतलब आरसीबी के सामने आयुष बदोनी के बल्ला वल्ला ना चलता, मुझे लगता है आज की भी मैच में इनका बल्ला ना चलेगा, पांच दस पंद्रह बना के चले जाएंगे। तो आई थिंक इनसे ना हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, किससे, आयुष बदोनी से आज के इस मैच में। आवेश खान की बात करें तो आखिरी के दस मैच में तेरह विकेट निकाले, दस मैच तेरह विकेट, काफी गजब की परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और बात करें आरसीबी के सामने छह विकेट निकाल चुके हैं। तो भाइयों आज के मैच में ना इनकी थोड़ी सी पिटाई हो सकती है, किसकी, आवेश खान की थोड़ी सी पिटाई होगी, लेकिन दो तीन विकेट लेके भी जाएंगे इसके साथ कौन, आवेश खान। तो आवेश खान को आज के मैच में हमें अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। मार्क वुड की बात करें तो इन्होंने आखिरी के दस मैच में तेरह विकेट निकाले, मतलब सभी मैचों में दो तीन विकेट निकाले, वाह कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं मार्क वुड। तो भाई लोग आज के मैच में फिर से ये दो तीन विकेट लेके जाएंगे, कौन, मार्क वुड, लेकिन इनकी भी पिटाई होगी, कोई बात नहीं, थोड़ा सा पिटाई होगी चलेगा, लेकिन दो तीन विकेट निकालेंगे, पॉइंट्स तो हमें बढ़िया ही देंगे। तो मार्क वुड को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। रवि बिश्नोई की बात करें तो आईपीएल के जो आखिरी के नौ मैच खेले उसमें तेरह विकेट निकाले, मतलब पिछले सीजन भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन करंट परफॉर्मेंस की बात करें तो आखिरी के दस मैच में अट्ठारह विकेट निकाले, मतलब जो करंट परफॉर्मेंस है वो तो और भी ज्यादा जबरदस्त है। आरसीबी के सामने नौ विकेट निकाल चुके, मतलब आरसीबी के बल्लेबाजों को इनको आउट करने में मजा आता है, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में इनको एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे रवि बिश्नोई, इसलिए रवि बिश्नोई से भी मुझे लगता है आज के मैच में थोड़ा सा हमें बच के रहना चाहिए। जयदेव उनादकट की बात करें, अगर वो खेलेंगे तो एक आधा विकेट उनको भी मिल जाएगा, लेकिन काफी ज्यादा उनकी भी पिटाई होगी, अगर वो खेलेंगे तो उनसे भी हमें थोड़ा सा बच के रहना चाहिए आज के इस मैच में। यश ठाकुर की बात करें, जिन्होंने आखिरी के दस मैच में ग्यारह विकेट निकाला, दस मैच ग्यारह विकेट यश ठाकुर, मतलब बहुत ज्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते, मुझे लगता है अगर ये खेलेंगे तो इनको एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन इनकी भी काफी ज्यादा पिटाई होगी, तो यश ठाकुर से भी हमें थोड़ा सा आज के मैच में बच के रहना चाहिए। कृष्णप्पा गौतम की बात करें, अगर वो खेलेंगे तो ना तो बल्ले से कुछ कर पाएंगे ना तो गेंद से कुछ कर पाएंगे, तो कृष्णप्पा गौतम खेलते हैं। हालांकि आरसीबी के सामने पहले गेंदबाजी अच्छी करी है कृष्णप्पा गौतम ने, लेकिन आज के मैच में ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, अगर ये खेलेंगे तो हमें ना इनसे भी थोड़ा सा आज के मैच में बच के रहना चाहिए। तो भाई लोग हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, सभी प्लेयर्स की एनालिसिस कर ली। उम्मीद है इस वीडियो से इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर, कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू.